नमस्कार दोस्तों, मैं ए आर खान स्वागत करता हूं मेरे इस चैनल पे। दोस्तों, हमारे देश में दस हज़ार से ज़्यादा कंपनी डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस कर रहे हैं और इन कंपनियों का ईयरली टर्नओवर पाँच हज़ार करोड़ से ज़्यादा है। ताज्जुब की बात तो ये है कि गवर्नमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशन के तहत मिनिस्ट्री ऑफ अफेयर्स की फुल्ली अप्रूव्ड कंपनी सौ से ज़्यादा नहीं है और करीब पचास साठ कंपनी कंज्यूमर अफेयर्स पे अप्लाई करके अपने बिजनेस चला रहे हैं। इन दोनों सिचुएशन ही फुल्ली लीगल तरीका है, पर बाकी हजारों कंपनियां इलीगल भी नहीं है और पूरी तरह लीगल भी नहीं है। इनमें से कुछ कंपनियां पूरी तरह इलीगल तरीके से भी काम करते हैं। आज के इस वीडियो में यही बताने जा रहा हूं कि एक MLM कंपनी लीगल किस तरह से होते हैं, क्या गाइडलाइंस है, ताकि आप खुद डिफरेंशिएट कर सके। Shri Ramvilas Paswan, minister of consumer affairs, 12 सितंबर 2016 को एक प्रेस इंफॉर्मेशन में मीडिया को गाइडलाइंस ऑन डायरेक्ट सेलिंग के बारे में इन्फॉर्म की थी। इस गाइडलाइन के तहत सेंट्रल लेवल में कंज्यूमर अफेयर्स मंत्रालय डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री को मॉनिटर करेंगे और स्टेट लेवल में इसके लिए रेगुलेटरी मैकेनिज्म तैयार करना होगा। इससे डायरेक्ट सेलिंग और पॉन्जी स्कीम के बीच में डिफरेंशिएट क्रिएट हो गया है। इसके लिए आप Govt वेबसाइट जो कि है consumer affairs dot nic dot in में जाके डिटेल्स डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पे आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में डिटेल्स मिल जाएंगे। पहले ऊपर हिंदी में और नीचे इंग्लिश में है। असल में MLM Business दो तीन टाइप का होते हैं, binary plan, generation plan, level या पिरामिड, जिसे ग्रोथ प्लान भी कहा जाता है। पिरामिड स्कीम के तहत ज़्यादातर पॉन्जी स्कीम चलाए जाते हैं। हालांकि बाइनरी और जनरेशन प्लान में भी कुछ पॉन्जी स्कीम अवेलेबल है। ऐसे में मैक्सिमम कंपनीज सिर्फ ज्वाइनिंग अमाउंट से ही कंपनी चलाते हैं। कंपनी की कुछ भी प्रोडक्ट नहीं होते हैं, अगर है भी वो भी कागज में ही है, जैसे कि कहीं पे बिजनेस और किसी और जगह रियल एस्टेट की बिजनेस दिखाते हैं। अब गाइडलाइन के तहत इसमें डिफरेंस यही है कि डायरेक्ट सेलिंग कंपनियां एजेंट से कोई भी एंट्री फीस चार्ज नहीं कर पाएंगे, यानी कि रजिस्ट्रेशन फ्री होना चाहिए। नेक्स्ट, एजेंट कोई भी बिजनेस ज्वाइन करके अपने नीचे अगर किसी और को ज्वाइन नहीं करते हैं तो भी खुद से बिजनेस करके इनकम करने की सोर्स होना चाहिए, ताकि कोई पॉन्जी स्कीम चला ना पाए।
अगर किसी भी कंपनी में एकमात्र नए मेंबर ऐड करके ही इनकम करने की ऑप्शन है तो ये इलीगल तरीका है। ऐसी स्कीम पॉन्जी स्कीम होते हैं जो कि 1978 बैनिंग एक्ट के तहत इलीगल है India में। नेक्स्ट, कंपनी को एजेंट के साथ एग्रीमेंट साइन करना होगा जिसके तहत एजेंटों का बिना बिका प्रोडक्ट रिफंड करना होगा। गाइडलाइंस में डायरेक्ट सेलिंग और गुड्स के डेफिनेशन बहुत अच्छी तरह दिया गया है। इसमें एक बात बहुत क्लियरली मेंशन किया गया है कि direct selling other than pyramid, आप सेल कर सकते हैं पर पिरामिड स्कीम से नहीं। गुड्स एज पर 1930 एक्ट और services as per consumer protection act 1986। इन एक्ट अगर आप पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएंगे कि किन चीज़ों पे डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस कर पाएंगे एज पर गाइडलाइन। अगर एक एक प्रोडक्ट डिटेल बताते जाएंगे तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएंगे, इसीलिए आप खुद एक बार डाउनलोड करके पढ़ लीजिए। इन शॉर्ट, जैसे कि India में ड्रग्स सेल करने के लिए एक प्रेस्क्रिप्शन की ज़रूरत होते हैं, एक ड्रग लाइसेंस की ज़रूरत होते हैं, इंश्योरेंस सेल करने के लिए आईआरडीए लाइसेंस की ज़रूरत होते हैं। ये सारा प्रोडक्ट डायरेक्ट सेलिंग में यूज नहीं होगा। यानी कि डायरेक्ट सेलिंग में वही प्रोडक्ट्स बिकेंगे जिसके लिए किसी भी तरह की लाइसेंस की ज़रूरत नहीं होते हैं। कोई भी रेस्ट्रिक्टेड प्रोडक्ट भी सेल नहीं कर सकते। एक फ्री लुक पीरियड भी होना चाहिए। इसमें एक टाइम के अंदर में कस्टमर को अगर प्रोडक्ट पसंद ना आए तो रिटर्न भी कर सके और पूरा पैसा वापस ले सके। पिरामिड स्कीम की भी डेफिनेशन बहुत अच्छी तरह से दिया गया है। कुल मिला के एक डिफाइंड प्रोडक्ट और सर्विस होना चाहिए। Money circulation, terms and condition, इन सब के बारे में डिटेल में दिया गया है। आप इसे डाउनलोड करके जरूर पढ़ें। नेक्स्ट, कंपनी की ओनर की डिटेल्स पूरी तरह मेंशन होना जरूरी है। पाँच साल के अंदर कोई भी क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं होना चाहिए। एजेंट भी पब्लिक के साथ किसी तरह रॉन्ग कमिटमेंट ना करे, मिस सेल ना करे। लास्ट में एक फॉर्मेट दिया गया है। डायरेक्ट सेलिंग कंपनी इसे पूरी तरह फिलअप करके दिए गए सारी डॉक्यूमेंट्स को अटैच करके गवर्नमेंट को सबमिट करना होगा। कंप्लीट डॉक्यूमेंट ही रिसीव होगा, अदरवाइज रिसीव ही नहीं होगा। कंपनी स्टार्ट करने के बाद भी ये डॉक्यूमेंट सबमिट कर सकते हैं। 90 डेज के अंदर ये डॉक्यूमेंट सबमिट करना होगा। सबमिट करने के बाद एक एक्नॉलेजमेंट रिसीव मिलेंगे जिससे आप काम शुरू कर सकते हैं। इसके बाद सारी डॉक्यूमेंट चेक करके अप्रूव कर दिया जाएगा और एक्नॉलेजमेंट लेटर मिलेंगे। तब किसी भी कंपनी की एमओए में यानी कि मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन पे ये मेंशन होना चाहिए कि डायरेक्ट सेलिंग करते हैं। अगर नहीं करते हैं तो बैंकिंग नहीं होंगे। अगर बैंकिंग होगा भी तब भी बैंक से एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट मांगेंगे 90 दिन के अंदर।
बहुत टाइम आप देखे होंगे कि कुछ कंपनी तीन चार महीने बाद पे आउट देना बंद कर देते हैं और बोलते हैं ब्लॉकचेन बेस्ड पे आउट देंगे, बिटकॉइन देंगे। असल में पूरी डॉक्यूमेंट अप्रूव ना होने के कारण नब्बे दिन के बाद बैंक अकाउंट होल्ड हो जाते हैं और ड्रामा शुरू हो जाते हैं। तो इस तरह की कंपनी से दूर रहिए। बहुत सारी कंपनियां मिनिस्ट्री ऑफ अफेयर्स तक जाने में डरते हैं, मतलब खुद की बिजनेस मॉड्यूल पे भरोसा नहीं है कि अप्रूव होगा या नहीं। दोस्तों, इन सारी डॉक्यूमेंटेशन के बाद एक प्रोसेस से गुजरने के बाद ही फिर से एक एक्नॉलेजमेंट लेटर इशू करते हैं गवर्नमेंट की तरफ से कि आपकी डॉक्यूमेंट कंप्लायंस के आधार पे सही है। इसके बाद प्रोविजन है सर्टिफिकेशन का। दोस्तों, अब मैं बताता हूं कि हजारों कंपनी है हमारे देश में, पर मिनिस्ट्री ऑफ अफेयर्स तक डॉक्यूमेंटेशन सबमिट करने वाला कंपनी यही कहीं सौ डेढ़ सौ ही है और इनमें से ज़्यादातर एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट से ही काम चलाते हैं। डॉक्यूमेंटेशन सबमिट करने के बाद टेन पॉइंट चेक मार्क कंप्लीट होना जरूरी होते हैं, यानी कि कुछ कंप्लीट डॉक्यूमेंट ही चाहिए, जिसमें से है name of the company complete होना चाहिए, सी I N number complete होना चाहिए, check with the reference to R O C complete होना चाहिए, part A, part B, part C declaration proforma complete होना चाहिए, certificate of registration by law M O A complete होना चाहिए, लिस्ट ऑफ डायरेक्टर्स कंप्लीट होना चाहिए। अगर इसी तरह से कंपनी सब कुछ कंप्लीट करते हैं तो कोई डर की बात नहीं है, यानी कि कंपनी फुल्ली जेन्युइन होते हैं, अपने बिजनेस प्लान कंप्लीटली वेबसाइट में डालते हैं। बहुत कम कंपनी मिलेंगे आपको जिनकी पूरी बिजनेस प्लान वेबसाइट पे दिया गया है, यानी कि डायरेक्ट सेल में क्या मिलेंगे, प्रमोशनल इंसेंटिव क्या मिलेंगे, रिवार्ड्स रॉयल्टी क्या होगा, सब कुछ मेंशन रहता है। तो दोस्तों, अगर आप सही में किसी Network Marketing कंपनी में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो इन्हीं बातों पे गौर करके कंपनी में ज्वाइन कीजिएगा, ताकि एक लंबी टाइम तक आप काम कर सके, लाइफ टाइम तक आप काम कर सके। तो दोस्तों, आज इतना ही। Network Marketing के बारे में और भी जानकारी के लिए जुड़े रहिए मेरे साथ। अगर अच्छे लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा।